नमस्कार दोस्तों आज हम इस वीडियो में Realme GT Master Edition 5G vs Realme GT 5G का फुल डेप्थ कंपारिजन करने वाले हैं इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दुसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे सबसे पहले बात करते हैं दोनों फोन के डाइमेंशन की दोनों फोन की लेंथ की बात करें तो GT Master Edition में 6.27 इंच जबकी GT 5G में 6.24 इंच की लेंथ मिलती है जोकी GT Master Edition से कम है वीडि की बात करें तो GT Master Edition में 2.89 इंच जबकी GT 5G में 2.89 इंच की वीडि मिलती है जोकी सेम जैसी ही है बात करें थिकनेस की तो GT Master Edition में 0.31 इंच जबकी GT 5G में 0.33 इंच की थिकनेस मिलती है जोकी GT Master Edition से ज्यादा है अब बात करते हैं वेट की तो GT Master Edition में 174 ग्राम्स जबकि GT 5G में 186 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है जो की GT Master Edition से ज्यादा है तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेर करते हैं डिस्प्ले टाइप की बात करें तो दोनों फोन में सेम ही सुकर AMOLED की डिस्प्ले मिलती है अस्पेक्ट रेशियो दोनों फोन में सेम ही 20 रेशियो 9 मिलता है बात करें डिस्प्ले साइज की तो दोनों फोन में सेम ही 6.43 इंचर्स मिलती है डिस्प्ले रेजलूशन दोनों फोन में सेम ही 1080 by 2400 मिलता है Screen to Body Ratio, GT Master Edition में 85.31 प्रतिशत जबकि GT 5G में 85.92 प्रतिशत मिलता है बात करें PPI Density की तो दोनों फोन में सेम ही 409 पिक्सेल प्रती इंच मिलती है अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानि विशेशताएं की जो की मोबाइल फोन का महत्वपून हिस्सा है अब बात करते हैं सब के पसंदीदा फीचर्स कैमरा की दोस्तों सबसे पहले बात करें में कैमरा की तो GT Master Edition में 4 कैमरा देखने को मिलता है जिसमें की वाइड आंगल प्राइमरी कैमरा, अल्टर वाइड आंगल कैमरा, मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है और GT 5G की बात करें तो इसमें भी हमें 4 camera देखने को मिलता है जिसमें की primary camera, ultra wide angle camera, macro camera देखने को मिलता है बात करें video camera की तो GT Master Edition में 9 different type के features मिल जाते है और GT 5G की बात करें तो उसमें 8 different type के features मिल जाते है अब बात करें front camera यानि की selfie camera की तो GT Master Edition में single camera देखने को मिलता है जिसमें की 7 different features मिलते हैं और GT 5G में भी single camera देखने को मिलता है जिसमें 5 different features मिलते हैं अई अब बात करते हैं hardware के बारे में जिसमें हम CPU, GPU, RAM की information देखते हैं hardware में सबसे पहले CPU जो की speed के हिसाब से देखा जाए तो phone में सबसे important part है उसकी details देखते हैं GPU की बात करें तो GT Master Edition में Adreno 642L जबकी GT 5G में Adreno 660 मिलता है चिप सेट की बात करें तो GT Master Edition में Qualcomm Snapdragon 778G और GT 5G में Qualcomm Snapdragon 888 मिलता है बात करें RAM की तो GT Master Edition में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 6GB 8GB की RAM मिलती है जबकी GT 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 8GB 12GB RAM मिल जाती है बात करें internal memory जिसको हम storage भी कहते हैं वो GT Master Edition में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 128GB की storage मिलती है जबकी GT 5G में 2 variant देखने को मिलता है जिसमें 128GB 256GB storage मिल जाती है expandable memory दोनों phone में नहीं है operating system दोनों phone में Android V11 देखने को मिलती है बाटरी GT Master Edition में 4300mAh जबकी GT 5G में 4500mAh देखने को मिलती है अई अब main feature को देखते हैं कल असकी बात करें तो दोनों phone में same ही तीन colors option देखने को मिलते है सब information देखने के बाद बात करें price की तो GT Master Edition में 2 variant देखने को मिलते है जो कि 6GB RAM 128GB storage के साथ 25,999 रूपीज 8GB RAM 128GB storage के साथ 27,480 रूपीज में मिल जाता है वही अगर बात करें GT 5G की तो उसमें 2 variant देखने को मिलते हैं दोस्तों अब बात करते है प्रांज और कॉन्स यानि की फायदे और नुकसान की तो दोनों phone में 4 फायदे और 1 नुकसान देखने को मिलता है फायनली बात करें है result की तो डिस्प्ले में दोनों phone सेम ही है main camera में दोनों phone सेम ही है front selfie camera में दोनों phone सेम ही है performance में दोनों phone सेम ही है दोस्तों, अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फोन को भी देख लेते हैं पहले कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें ओपो रानो 6 है, जो की 31,890 रुपे में मिलता है दूसरा शाउमी मी 11X है, जो की 39,890 रुपे में मिलता है तीसरा रियल मी X7 माक्स है, जो की 24,999 रुपे में मिलता है और लास्ट कॉम्पिटिटर फोन की बात करें तो उसमें 1 प्लस नौ 2 है जो की 39,999 रुपीज में मिलता है और ये सारे फोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी दोस्तों अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा है ये आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज लाइक करना मत भूलना